करें शबसे पहले मैं आपको बतादू कि आप जो सब्ता है उसके और विकेंड को और सब्सक्राइब कर दिया गया है और पूर्ण लॉक्डाउन संदितक रहता था तो ओ आज भी जारी रहेगा इसके अलावे कई लॉक्डाउन के नेमों में और बदलाव के भी संकित आये हैं लेकिन फिलहाज जीस तरीके से जो पुर्व की जो गाइड लाइन्स थे लगभग मिलाजी उला करते हो ही हैं लेकि करीब 8 बज़े से लिकर अले सुबह 6 बज़े तक उन्ता लॉक्डाउन लगे रहेंगे और सबसे पहले ये भी आप जाने की कोशिस करें कि जिस तरीके से करोना के खत्रा को देखते हुए सरकार और जीला परसासन जो है कदम में कदम मिलाकर चल रही है और एक तरफ लोगो बोकारों की सड़कों पर जो अच्छाल करनी जो है खत्रे से खाली नहीं कहा जा सकता है बलकि बजारों में तो हलात जो है दीनों दीन बेकाबू हो जा रहे हैं लेकिन सवाल है अभी हम खड़े हैं बोकारों के सिक्तर फोर में जहां आप देख सकते हैं इन तस्वीरों में कि तमाम दुकाने तो अभी भी नहीं खुली हुई है लेकिन अभी समय भी उसका नहीं हो पाया है लेकिन सवाल यह है कि सभी दुकानों को खुलने की अनुमती परदान कर दी गई है और तमाम दुकाने आठ बजे तक ही खुली रहेंगी और आठ बजे के बाद तमाम दुकान में चलने वाली बॉसों के भी परिचारों समानने रहेंगे जैसे कि फुर्व में लॉकडाउन के निमों में जो बताए गए थे लेकिन अब फिलहाल यह है कि हम आप तफ्वियों में देख सकते हैं कि जिस तरीके से अभी जो है लॉकडाउन को जिस तरह से बोकारों को लोग जो है फॉलो कर रहे हैं तो यह बेशा कहा जा सकता है कि खास्तर पर बोकारों में लोगों की चहल करनी कम है लेकिन वही अगर मैं चास की बात करता हूं तो चास में जो है मास्क का भी उपयोग नहीं हो पा रहा है और लोग साख ओपर धरले से चल रहे हैं जो करुना को आम पंत्रन दे रहे हैं लाइब लगातार बोकारों से दिनेश कुमार पांडे